शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। कलमना पुलिस थाना हद में रहने वाले युवकों को अपने मित्र का जन्मदिन मनाना पड़ा महंगा। हकीकत ऐसी है कि आजकल मोबाइल में देखे जाने वाले एप्लीकेशन में टिकटॉक आम जनता ने इतना बेबाक कर दिया है कि युवक ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाकर टिकटॉक पर अपलोड करके खुद को फेमस करने में मगन हो गए हैं। ऐसे में उन्हें इस बात का डर भी नहीं रहा कि कानून का उल्लंघन करने पर पुलिस कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। हाल ही में चिखली बस्ती कलमना में रहने वाले आमिर सोहेल अनवर शेख ने दिनांक छब्बीस पाँच दो हज़ार बीस को उसका करीबी दोस्त हर्षल गुरु निवासी कलमना nagpur इसका जन्मदिन घर के पास के मैदान में मनाने का आयोजन शाम के समय किया था, जिसके चलते केक काटने के लिए घर से एक स्टील पॉलिश की बड़ी तलवार लहराते हुए लाकर दोस्त के जन्मदिन पर केक काटा और दोस्त को जन्मदिन की हार्दिक बधाई दी। यह सब किस्से के चलते वहां पर किया गया यह वीडियो कलमना बस्ती और nagpur शहर में काफी वायरल हो गया और इस वीडियो की जानकारी क्राइम ब्रांच अपराध शाखा nagpur शहर को पुलिस उपनिरीक्षक मयूर चौरसिया इनको लगी। मयूर चौरसिया इन्होंने तुरंत साइबर सेल और गोपनीय माहितीगार इनके माध्यम से आरोपी आमिर सोहेल वल्द अनवर शेख के घर की खोज कर उसे गिरफ्त में लिया। छानबीन करने पर आमिर सोहेल इसने वह तलवार अपने घर से निकाल कर दी। पुलिस ने सबूत के तौर पर यह तलवार जब्त की। ऐसे अनगिनत वारदात आजकल टिकटॉक एप्लीकेशन पर देखने को मिल रहे हैं। नए युवक खुद को फेमस करने के लिए टिकटॉक पर कानून का उल्लंघन करते दिखाई दिए हैं, जो कि एक गुनहगारी प्रवृत्ति की दिशा में जा रहे हैं। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ क्षितिजा देशमुख की report, I N B C N news Nagpur.